बिहार सरकार की जो बुनियाद है वो घोटाला है। कोई जांच नहीं, कुछ नहीं, कोई कार्रवाई नहीं, बल्कि उसको दबाने के लिए किसी को बलि का बकरा बना दिया जाता है। घोटाले के बुनियाद पर टिकी हुई है ये। ये जो पिलर है ना, इसका सहारा जो है वो घोटाला है।
आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम। सीएजी के रिपोर्ट में एक बार फिर से बिहार सरकार पर सवाल खड़े किए हैं, इसलिए क्योंकि लगभग एक लाख करोड़ से अधिक के दस्तावेज जो हैं वो बिहार सरकार ने नहीं दिखाए हैं और ना ही सबमिट किए हैं। इस पर सवाल खड़े हो रहे हैं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के युवा नेता qari sohaib जी हैं, बेबाकी से अपनी बातों को रखते हैं। सबसे पहले यही जानने की कोशिश करेंगे कि सीएजी के जिस तरीके से रिपोर्ट आई, लगभग एक लाख करोड़ का लेखा जोखा सरकार के पास नहीं।
देखिए, आपको पता होगा हमारे नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी 2020 के चुनाव में भी कहते रहे कि 55 घोटाले वाली सरकार यहाँ है, और लगातार इन चीज़ों को वो जाकर करते रहे, चाहे सड़क पर हो, सदन में हो, लगातार वो तथ्यों के साथ बताते रहे हैं कि ये जो बिहार में एनडीए की जो सरकार है किस तरह से घोटाले पे घोटाला करती जा रही है और कोई जांच नहीं, कुछ नहीं, कोई कार्रवाई नहीं, बल्कि उसको दबाने के लिए किसी को बलि का बकरा बना दिया जाता है। तो फ़र्क ये है कि बीच में पचपन घोटाले के साथ ये सरकार चुनाव लड़ रही थी, अब उस अस्सी घोटाला हो गया है। तो प्रतिदिन एक नया घोटाला सामने आता है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी जहां भी रहेगी घोटाला ही घोटाला करेगी। इंसानियत का घोटाला, मोहब्बत में घोटाला, चाहे तमाम चीज़ों में घोटाला, युवाओं के हक को मारना, उनकी नौकरी छीनना और फिर हिंदू मुस्लिम का डिबेट करा के सारी चीज़ों को भुला देना। ये भारतीय जनता पार्टी जहां भी सरकार में रहेगी, जिस आ, आ, मतलब आप आप देख लीजिए वित्त मंत्री कौन है यहाँ, इससे पहले भी वित्त मंत्री कौन रहे हैं, सृजन घोटाले में किनके बहन के अकाउंट में पैसा गया था, किनके द्वारा गया था, ये सब साफ है, बिल्कुल बिल्कुल खुली किताब की तरह है। बिहार की जनता सब देख रही है। बिहार सरकार की जो बुनियाद है वो घोटाला है, घोटाले के बुनियाद पर टिकी हुई है ये। ये जो पिलर है ना, इसका सहारा जो है वो घोटाला है।
अच्छा,
इतने मतलब आप तो छोटे छोटे चीज़ों को लोग नहीं देख पाते हैं। आप चले जाइए ना पीएमसीएच में चले जाइए, जो अब छोटे मोटे मतलब जो काम होते हैं उसमें सब्ज़ी वगैरह जो है, फूड जो सप्लाई होता है, चाहे आप देख लीजिए वहाँ क्या बोलते हैं वो मोटरसाइकिल वगैरह का स्टैंड वगैरह है, पार्किंग वगैरह है, वो ज़बरदस्त घोटाला है सब में। चलिए पूरे बिहार के तमाम हॉस्पिटलों में स्वास्थ्य विभाग का तो सबसे बुरा हाल है, स्वास्थ्य और शिक्षा।
मतलब आप समझ नहीं सकते हैं कि आदमी अगर बीमार पड़े तो जो आदमी बिहार में इलाज कराएगा वो बचेगा कि नहीं बचेगा, इसकी गारंटी नहीं है। कोरोना ने दिखा दिया है।
नहीं, अनियमितता है या फिर भ्रष्टाचार है, घोटाला है, क्या है?
भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार खुलेआम, दादागिरी, दादागिरी वाला भ्रष्टाचार है। मतलब सीना जोड़ी से चोरी हो रही है, क्योंकि हिंदू मुस्लिम का डिबेट करा देना है, बा-, बात खत्म, बाकी चीज़ों पे जनता ध्यान नहीं देगी। तो इसलिए ये घोटालों की सरकार है, ये एनडीए की सरकार घोटाले की सरकार है, घोटालों की सरकार है, अथाह घोटाला है।
पर एनडीए के तमाम नेता ये कहते नजर आते हैं कि बिहार सरकार जो भी कार्य करती है उसमें ट्रांसपेरेंसी रहती है, पहले की सरकार नहीं है, जंगल राज नहीं चल रहा है, जनता सब देख रही है, समझ रही है, जान रही है। उसके बाद सीएजी की इस तरीके की रिपोर्ट।
गरीबी, गरीबों की सरकार तो जंगल राज, गरीबों का राज है तो जंगल राज। मतलब अगर गरीबों की सुनवाई हो रही है तो जंगल राज है, और अगर घोटाले हो रहे हैं तो सुशासन राज है। वाह, अगर इसी को सुशासन कहा जाता है, जहां अस्सी अस्सी घोटाले तो बड़े घोटाले हैं, हजारों छोटे मोटे घोटाले हैं, किसी का आवासीय 2000 से कम में नहीं बन रहा है, किसी का डीएल जो है 10,000 से कम में नहीं बन रहा है, और न जाने तमाम जगहों। आप जाइए ना, मोटरसाइकिल लेके हेलमेट नहीं है, 200 रुपया दीजिए, आप आगे बढ़ जाइए, आप चले जाइए। कौन ऐसा चौराहा पे है जहाँ ट्रक से पुलिस वाले पैसा नहीं वसूल रहे हैं मुट्ठी बांध के? मतलब किस जगह पे घोटाला नहीं है, किस जगह के जगह पे चोरी बेईमानी नहीं है। एक सनहा दर्ज कराने के लिए थाने में 500 रुपया दिया जाता है, लेकिन तथाकथित जंगल राज जिसको कहा जाता है, वहाँ जब गरीब गुरबा थाने में जाता था तो सिपाही, दरोगा, एसपी, डीएसपी खड़ा हो जाता था और सामने चेयर पे बैठता था गरीब गुरबा। अब बैठ के कहता दरोगा साहब मेरा सनहा दर्ज कीजिए, मेरा केस लीजिए, और लेना पड़ता था। अभी नहीं है, अभी एमपी एमएलए से पूछ लीजिए, जो सत्ता पक्ष के में एमपी एमएलए उनसे बात कर लीजिए, है हिम्मत कि किसी थाना प्रभारी को अपने से बदलवा सके, किसी भ्रष्टाचारी थाना प्रभारी को हटा सके, किसी थाना और एसपी से बात कर सके? नहीं, डांट देगा।
अच्छा, आप लोग विपक्ष में हैं और qari sohaib जी, आप लोग विपक्ष में हैं और विपक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है लोकतंत्र में।
कोई वैल्यू भी है
चार दिन का मानसून सत्र चला, उस पूरे मानसून सत्र में इन तमाम मुद्दों को कहीं ना कहीं विपक्ष जो है सदन के अंदर रखता नजर नहीं आया।
नहीं। हमने हमेशा इन मुद्दों को रखा है, चूंकि सरकार जब घिर जाती है ना, सरकार नहीं चाहती है कि सदन चले और जो ये बातें हैं वो सामने आए, जानबूझ के ऐसा उलझा देती है सरकार। अब बताइए, अग्निवीर पर आप क्यों नहीं आ, ये कर रहे थे, क्या नाम उसका, क्यों नहीं बहस कर रहे थे, वो क्या नाम है वो स्कीम, अरे अग्निपथ योजना जो है उस पर क्यों नहीं आप बहस करना चाह रहे थे?
अग्निपथ योजना।
आधा घंटा दे देते, एक घंटा दे देते, आप अपनी बात को रख देते। सरकार क्या चाहती? चूंकि सरकार की नीयत साफ नहीं है, सरकार वन टू वन उलझाना चाहती है। अभी एक मुद्दा ले आए, इस पर लोग बात ही कर रहे थे, फिर दूसरा ले आए, फिर इस पर चर्चा ही हो रही है कि तीसरा ले आए। मतलब जाल मकर जाल के तरह उलझा के रखना चाहती है ताकि देश की जनता, बिहार की जनता जो असल मुद्दे हैं उस पर बात नहीं कर सके।
तो आपने सुना qari sohaib को साफ तौर पर सरकार के नियत पर सवाल उठा रहे हैं और कहते नजर आ रहे हैं कि इसी नियत का नतीजा सीएजी अपने रिपोर्ट में दे रहा है। खैर, live cities के साथ बने रहें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।